बेंगलुरू की सड़कों पर रेंगता ट्रैफिक। एक बार फिर औसत स्पीड 13 किलोमीटर प्रति घंटे पर सिमट कर रह गई है।
Work from home has now uh,
वर्क फ्रॉम होम खत्म होने से काफी गाड़ियाँ सड़क पर आ गईं। फिर बारिश ने भी ट्रैफिक की रफ्तार कम की। ये एक बड़ी समस्या यहाँ है।
this thing since uh, the month of June.
ऐसे में पुलिस करे तो क्या करे? अब शहर में 190 किलोमीटर की चार लेन वाली सुरंग का जाल बिछाने की तैयारी चल रही है, लेकिन इसमें वक्त लगेगा। ऐसे में भीड़ भाड़ वाले वक्त यानी पीक आवर्स में मुख्य सड़कों पर कंजेशन टैक्स लगाने का सुझाव आया, लेकिन लोगों की नाराजगी देखते हुए इसे भी खारिज कर दिया गया। फिर गाज स्कूल बसों पर गिरने वाली थी कि स्कूल बसेस की वजह से ट्रैफिक का कंजेशन बढ़ता है, इसलिए स्कूलों की टाइमिंग बदली जाए।
We have said no to change the timing.
हमने बिल्कुल साफ कर दिया है कि स्कूल की मौजूदा टाइमिंग में बदलाव की किसी भी योजना से हम सहमत नहीं हैं। इससे छात्रों को, स्कूल मैनेजमेंट और पेरेंट्स सभी को परेशानी होगी। जहां ज़्यादा कंजेशन है वहां स्थानीय लेवल पर व्यवस्था कर हालात सुधारे जा सकते हैं।
Should be a plan so that it will have a decongestion.
एक करोड़ पच्चीस लाख की आबादी वाले महानगर बेंगलुरू में एक करोड़ आठ लाख रजिस्टर्ड गाड़ियां हैं। पंद्रह हजार बसों की इस शहर को ज़रूरत है, लेकिन सिर्फ 6,500 के आसपास बसें चल रही हैं।
Public transport is the
एक ही उपाय है, सस्ता और बड़ा पब्लिक ट्रांसपोर्ट।
economical uh, public transport.
फिलहाल इस शहर को ट्रैफिक जाम की समस्या से छुटकारा मिलता नहीं दिखता। 175 किलोमीटर लंबे मेट्रो रेल प्रोजेक्ट को पूरा करने में 20 साल लगे। ऐसे में 190 किलोमीटर लंबे सुरंग सड़क को पूरा करने में भी कम से कम इतना वक्त तो लगेगा ही। मौजूदा हालात में सरकार और ट्रैफिक पुलिस खुद को लाचार पा रही है और वाहनों की संख्या यहां लगातार बढ़ रही है। बेंगलुरू से कैमरामैन गोविंद मूर्ति के साथ Nehal Kidwai, NDTV India.